Hello students, welcome back GAJVAKRA ACADEMY, myself Randeep Singh and हम डिस्कस कर रहे हैं class 12th applied mathematics chapter number 4 determinants. अब इससे लास्ट हमने जो चैप्टर कंप्लीट किया है, कौन सा कंप्लीट किया है? मैट्रिसेस। मैट्रिसेस मेरे अकॉर्डिंग कोई डाउट नहीं होना चाहिए, बहुत ही इजी चैप्टर है, बहुत ज्यादा इजी चैप्टर है। सारा का सारा आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, प्लेलिस्ट में आके चेकआउट करो। ए टू जेड जो उसका कंसेप्ट है, एग्जाम्पल्स है, एक्सरसाइज है, सारी की सारी हमने सॉल्व कर ली है। नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर हो रहा है DETERMINANTS, ये उससे रिलेटेड ही है। अगर आपने मैट्रिसेस कंप्लीट कर लिया तो साथ के साथ आप डिटर्मिनेंट भी कंप्लीट करो, ताकि ये दोनों चैप्टर इंटरलिंक है, क्योंकि अभी आपका जो मैट्रिक्स का कंसेप्ट है बहुत ज्यादा अच्छा होगा। अभी आप डिटरमिनेंट करोगे तो वो बहुत इजी आपको समझ में आएगा, बिल्कुल न्यू जैसा नहीं लगेगा, ऐसा लगेगा वही चैप्टर का पार्ट चल रहा है, बस कुछ नई नई चीजें फॉर्म से वो इसमें एडिशन होने वाली है, बस बाकी कुछ चेंज नहीं है, सेम मैट्रिसेस वाला कंसेप्ट लगेगा इसके अंदर। क्लियर है? और अपन बुक कौन सी फॉलो कर रहे हैं? M L Aggarwal book follow कर रहे हैं अपन, ठीक है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए बुक को लेकर। बहुत ही शानदार बुक है, सफिशिएंट बुक है। अगर आप ये बुक निकाल लेते हो 2 से 3 टाइम्स तो मैं मान के चलता हूँ आप कंप्लीट कंसेप्ट इजीली सीख चुके हैं। आपको इसके अलावा और कोई और बुक प्रेफर करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट आप लास्ट 5 ईयर के क्वेश्चन जरूर निकाल लेना इसके साथ, uh, बस बहुत है, सफिशिएंट है। आप इजीली जो मार्क क्रैक करना चाहते हो 90 से 100 इजीली पहुंच जाओगे। क्लियर है? तो डिटरमिनेंट डिस्कस करेंगे। सबसे पहले INTRODUCTION पार्ट लेंगे फॉर EXERCISE 4.1 के लिए। अपन चैनल पर नए हो और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब our channel, ठीक है, for more informative lecture from class 8 to 12 mathematics sections, and bell icon को प्रेस कर लेना ताकि नेक्स्ट जो चैप्टर्स है उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। देखो डिटरमिनेंट का क्या लॉजिक है, जैसे हमें पता है कि जो सिस्टम ऑफ इक्वेशंस होता है वहां पे टू टाइप की इक्वेशंस पढ़ी होंगी अपन ने। कैसे? एक लीनियर इक्वेशन पढ़ रखी है हमने इस तरीके से, ये टू टाइप की लीनियर इक्वेशंस पढ़ी है अपन ने। जैसे ये देखा होगा आपने two x plus three y equals to five, this is a linear equation in two variable, ठीक है। अगर इस तरीके से दो लीनियर इक्वेशन दे रखी है तो मैं उनको रिप्रेजेंट कर सकता हूं किस फॉर्म के अंदर, मैट्रिक्स के फॉर्म के अंदर। कैसे? यहां से इसका कांस्टेंट लिया, यहां से इसका कॉफिशिएंट लिया और दोनों यहां पुट किए। सेकंड इक्वेशन का भी सेम कॉफिशिएंट यहां लिखा, यहां लिखा। ये क्या है मेरे पास, जो वेरिएबल इसमें यूज हो रहे हैं एक्स एंड वाई, और इक्वल्स टू में क्या है, कांस्टेंट है। ये जो इक्वेशन लिखी हुई है इसके मल्टीपल के इक्वल में ही तो ये कांस्टेंट है, C1 और ये C2। इसका मतलब ये हो गया कि लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल को मैं मैट्रिक्स के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, फर्स्ट थिंग तो, ठीक है। अब जब मुझे यहाँ पर एक यूनिक सॉल्यूशन निकालने होते थे, याद करो हम जब टू लीनियर इक्वेशन होती थी मुझे यूनिक सॉल्यूशन बनाने पड़ते थे, यानी x की कुछ वैल्यू और y की कुछ वैल्यू। उस वैल्यू को कैसे निकाला जाता है, अगर मैं इसको इससे मल्टीप्लाई कर दूं, इसको इससे मल्टीप्लाई कर दूं, बीच में माइनस पुट कर दूं, तो यहां से जो वैल्यू निकलेगी वो हमारे पास क्या होगी, एज अ यूनिक सॉल्यूशन होगी। समझ में आ रहा है क्या कहना चाह रहा हूं? तो ये जो नंबर है which determine the uniqueness of the solution is associated with the matrices, ये मैट्रिसेस की फॉर्म में निकलता है। यानी कि a equals to A one B one A two B two जो है, ये इसको हम क्या कहते हैं, डिटर्मिनेंट ऑफ ए कहेंगे इसको जब हम सॉल्व करेंगे ना विद the matrix. ये मेरे पास एक मैट्रिक्स है and is called determinant of A. इसको हम क्या करेंगे, जब हम इस तरीके से मल्टीप्लाई कर देंगे इसको ना, तो उस कंडीशन में हम फाइंड करते हैं डिटर्मिनेंट ऑफ ए। ए मतलब ये जो मैट्रिक्स की कंडीशन दे रखी है वो, और ये मैट्रिक्स कंडीशन कहां से आई है, अगर ये लीनियर इक्वेशन के फॉर्म में होती तो।
ठीक है, अभी अपन को डायरेक्टली मैट्रिसेस देंगे और वहां से डिटर्मिनेंट फाइंड करना, बट एक एक्सरसाइज ऐसा ही है इसमें शायद, अ, 4.5 या 4.6 है मे बी, उस एक्सरसाइज में आपको लीनियर इक्वेशन देंगे, उसको आपको मैट्रिक्स की फॉर्म में लिखना है, then after that आपको यूनिक सॉल्यूशन निकालना है, यानी कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालना है। ठीक है, ठीक है। अब धीरे धीरे देखते हैं क्या क्या टर्म्स इसमें यूज हो रही है हमारे पास। ओके, सबसे पहले तो एवरी स्क्वायर मैट्रिक्स जो रहती है, स्क्वायर मैट्रिक्स समझते हो आप, जैसे टू मल्टीप्लाई टू, जिसमें कि रो और कॉलम आपके पास इक्वल होता है। मैं मान के चल रहा हूं कि आपने थर्ड चैप्टर मैट्रिक्स बहुत अच्छे से पढ़ लिया है, तो ये सारी चीजें डिटेलिंग करने की जरूरत नहीं है। Order N, A I J belong करता है आर को, यानी रियल नंबर कोई भी हो सकता है, unique real number called determinant of matrix A. इसको कैसे डिनोट करेंगे? अगर मुझे डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालना है उसको डिनोट करते हैं हम या तो डी ई टी ए करके, या फिर इस तरीके से डिटर्मिनेंट ऑफ ए हमें डिनोट करना है। ठीक है, अब मेरे पास मान लो एक सेट है स्क्वायर मैट्रिक्स का, एम क्या है, एक स्क्वायर मैट्रिक्स का सेट है, और उसमें क्या है, R is the set of real numbers उसके अंदर पुट हो रखे हैं। ठीक है, उस कंडीशन में अगर मुझे फाइंड करना है डिटर्मिनेंट ऑफ ए, तो ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं उसको, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए इसको इस तरीके से बोला जाएगा। अब इसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, जैसे ये एक मैट्रिक्स की फॉर्म है, मैट्रिक्स ऐसे लिखते हैं, उसका मुझे डिटर्मिनेंट लिखना है, तो या तो मैं इसकी जगह लिखूंगा डी ई टी ए, या फिर लिखूंगा ए के बाहर इस तरीके से दो मोड वाले डंडे, है ना, या फिर इसको लिखूंगा इस तरीके से मोड वाले दो स्टिक लगा के ए बी सी डी, इसका मतलब हो गया डिटर्मिनेंट। इसी को इस सिंबल से भी रिप्रेजेंट करते हैं डिटर्मिनेंट ऑफ ए को। बताओ समझ में आया क्या? अब एक इंपॉर्टेंट चीज, note that only square matrices have determinant. जो हम डिटर्मिनेंट सॉल्व करेंगे वो केवल स्क्वायर मैट्रिक्स में वर्क करेगा। जो जैसे कि हमने मैट्रिसेस में पढ़ा था, रेक्टेंगुलर मैट्रिसेस पढ़ी थी हमने, जैसे कि टू मल्टीप्लाई थ्री, थ्री ऑर्डर की हो गई या थ्री मल्टीप्लाई टू ऑर्डर की हो गई, यहाँ पर वर्क नहीं करेगा डिटर्मिनेंट। क्लियर हुआ यहाँ तक? मुझे बताओ यहाँ तक वाली कंडीशन को समझ में आ रही है हल्की फुल्की? ठीक है, जो पॉइंट नोटेबल है ना हमारे पास वही बता रहा हूं मैं आपको। ये थ्योरी तो क्या एक्चुअल में आपकी बुक में लिखी है, तो मैं थ्योरी एक्सप्लेन कर रहा हूं एक तरीके से, इसलिए थ्योरी ले रखी है मैंने आप, ठीक है। और देखो अब अपन वैल्यू ऑफ डिटर्मिनेंट निकालना सीख लेते हैं, बस यहां से स्टार्ट हो जाता है आपका एक्चुअल में कंसेप्ट। अब determinant of matrix of order one, जिसका ऑर्डर वन है उसकी अगर आपको मैट्रिक्स निकालनी है, उसका आपको डिटर्मिनेंट निकालना, तो कैसे निकालेंगे? जैसे मान लो एग्जाम्पल समझ लो आप तो सीधे, अगर ए कोई मैट्रिक्स है फाइव, ये किसका कितना ऑर्डर है इसका, वन इंटू वन का ऑर्डर है, ये किसका ऑर्डर है, वन इंटू वन का ऑर्डर है। अगर इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो फाइव के बाहर क्या लगाना, मोड, कुछ नहीं लगाना, एज इट इज आंसर हो जाएगा। लेकिन अगर ये नेगेटिव में हुआ तो बाहर आके वापस से नेगेटिव ही वैल्यू पुट होगी, वापस आके नेगेटिव पुट होगी, पॉजिटिव पुट मत कर देना जैसे कि मोड के अंदर होता है। बताओ समझ में आया क्या? क्लियर है क्या कहना चाह रहा हूँ? ये वन ऑर्डर मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट फाइंड करने का तरीका हुआ, ठीक है। और देखो अगर ऑर्डर टू हो जाए, अगर ऑर्डर टू हो जाए तो कैसे फाइंड करते हैं? देखो इधर ध्यान दो, पहले इस एलिमेंट को इस एलिमेंट से मल्टीप्लाई करना है, फिर इस एलिमेंट को इस एलिमेंट से मल्टीप्लाई करना है, बीच में माइनस पुट कर देना। ध्यान देना पहले ये वाला एलिमेंट लिखा जाएगा फिर ये लिखा जाएगा, क्योंकि बीच में माइनस है, वैल्यू आगे पीछे होगी तो मामला गड़बड़ा जाएगा। ये सब एलिमेंट्स होते हैं, आपको पता ही है। तो देख लो A one one A two two multiply हुआ, minus A one two A two one multiply, बीच में क्या है माइनस है। बताओ समझ में आया क्या? ठीक है, अब इसका एक एग्जाम्पल भी देख लेते हैं हम। जैसे ये आपको एक मैट्रिक्स दे दी है फाइव थ्री टू।
five two three minus one. अगर इसका डिटर्मिनेंट निकालना है तो ऐसे करके स्टिक लगेंगे। अब पहले इसको मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव वन जा माइनस फाइव, फिर बीच में फॉर्मूले का माइनस आएगा, फिर टू थ्री जा सिक्स आएगा, फाइव और सिक्स कितना हो गया माइनस इलेवन। बताओ क्या समझ में नहीं आया, बिल्कुल आसान तरीका है, क्लियर है। और भी एग्जाम्पल दे रखे, आप सॉल्व कर लेना, मैंने आपको तरीका बता ही दिया है इसका, ठीक है। आगे बढ़े, ठीक है। अब आते हैं थ्री ऑर्डर पर। ऑर्डर ऑफ थ्री मैट्रिक्स में कैसे करेंगे, यहाँ थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान देना। जैसे मान लो आप ये ऑर्डर लिखे हुए A one one, A one two, A one three, two one, two two, two three, three one, three two, three three. अगर मैं फर्स्ट वाले ऑर्डर से कंपेयर करूं, क्या करूं, फर्स्ट वाले ऑर्डर से, तो फर्स्ट ए वन वन यहां लिखूंगा और फिर मैं डिटर्मिनेंट निकालूंगा इसके बचे हुए एलिमेंट। बचे हुए एलिमेंट कौन रहेंगे, देखो अगर ए वन वन लिख रहे हो आप, अगर ए वन वन लिख रहे हो तो ये पूरी लाइन छोड़ दो, ये पूरी लाइन छोड़ दो, इसके अलावा जो बचे हुए ना इन चारों का मो, ये मोड वाले जो स्टिक है ना वो लगा के लिख दो। फिर आएगा बीच में माइनस, फिर आएगा बीच में माइनस। सेकंड वैल्यू कौन सी है, ए वन टू है, ए वन टू हो गए। अब इस वाली लाइन को छोड़ दो, इस वाली लाइन को छोड़ दो। अब बचे हुए कौन से देखो, A two one, A three one, A two one, A three one, A two three, A three three, A two three, A three three. अब इनका सॉल्व करो, इनका सॉल्व ऐसे ही होगा, पहले इन दोनों का मल्टीप्लाई, फिर इन दोनों का मल्टीप्लाई, बीच में माइनस। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है। अब आप ये पूछ सकते हो मुझसे कि सर यहाँ पे बीच में माइनस क्यों है, तो इसका तरीका मैं बताता हूँ। ये जो इसका नंबरिंग है ना, वन वन माइनस वन की पावर वन प्लस वन कितना होता है, इवन नंबर, मतलब कि पॉजिटिव होता है। माइनस वन की power one plus two odd number है, तो ये क्या आ जाएगा, या माइनस आ जाएगा। माइनस वन की पावर वन प्लस थ्री यानी फिर से इवन नंबर है, तो ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। समझ में आ रहा है क्या कहना चाह रहा हूं मैं आपसे, क्लियर है यहाँ पे। तो इस तरीके से थ्री ऑर्डर निकालते हैं। अब इसका एक एग्जाम्पल भी देख लेते हैं। ओके, जैसे ये एग्जाम्पल दे दिया ना, अब आपको ये एग्जाम्पल दे रखा है, मैं आपको बिल्कुल फ्रिक्वेंट समझाता हूँ ये चीज है ना। इधर देखो, सबसे पहले आपने थ्री चूज करना है, यहाँ से थ्री चूज कर लिया, फिर मोड लगा दिया, इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो, बच क्या गया टू फोर माइनस वन सेवन, ठीक है। फिर क्या आएगा, फिर फॉर्मूले का माइनस आएगा, फिर ये बीच वाली डिजिट आएगी माइनस टू, फिर मोड लगाएंगे अपन, मोड मतलब डिटरमिनेंट का। फिर यहाँ से पूरी लाइन छोड़ दो, मतलब ये टू जिस भी लाइन के अंदर आएगी रो को छोड़ दो और कॉलम को छोड़ दो, बच क्या गया वन और जीरो, माइनस वन और सेवन, फिर पैक, फिर क्या आएगा प्लस का फाइव आएगा, फिर इस पूरी को छोड़ दो, इस पूरी को छोड़ दो, कितना बचा वन जीरो टू फोर। अब आप मुझसे ये पूछ सकते थे सर केवल मैं इस फर्स्ट लाइन से निकाल सकता हूँ कि नहीं, आप सेकंड वाली लाइन से भी निकाल सकते हो। जब वन ले सकते हो इस थ्री की जगह, तो फिर इसको और इसको छोड़ देना, इन दोनों को ले लेना, फिर टू ले सकते हो, फिर माइनस वन ले सकते हो। समझ में आया क्या कहना चाह रहा हूँ? तो ऐसे भी सॉल्व कर सकते हो। अब इसको सॉल्व करो, टू सेवन जा फोर्टीन, फिर फॉर्मूले का माइनस, फिर फोर वन जा माइनस फोर। समझ में आ रहा है क्या सॉल्व कर रहे हैं? फिर minus minus plus two, seven one जा सेवन, माइनस फॉर्मूले का, फिर जीरो से करेंगे तो जीरो हो जाएगा, प्लस फाइव, फोर वन जा फोर और ये जीरो। अब आ जाओ fourteen plus four plus two seven, फिर फाइव फोर, कितना हुआ देखो फोर्टीन और फोर कितना हो गया आपके पास एटीन, एटीन थ्री जा कितना होता है फिफ्टी फोर, टू सेवन से कितना होता है फोर्टीन, फाइव फोर से कितना होता है ट्वेंटी, सबको ऐड करेंगे तो ये आ गया आपके पास देखो एट्टी एट। बताओ समझ में आया क्या? कितना आसान है, बस मैट्रिसेस आपको अच्छे समझ में आना चाहिए, तब आप इसको क्लियरली कर पाओगे। क्लियर है? यहां तक में टॉपिक में किसी को भी कोई डाउट है तो बता सकता है, आगे बढ़ सकते हैं अपन, कोई इश्यू वाली चीज नहीं है, आगे बढ़े, ठीक है। अब देखते हैं और क्या हमारे पास इसमें कंसेप्ट आ रहा है। देखो अगला कंसेप्ट है माइनर्स एंड कोफैक्टर का। ये थोड़ा सा आप ध्यान देना है इस कंसेप्ट के ऊपर, थोड़ा सा बस ध्यान देने की जरूरत है, बाकी ये भी इजी है। देखो दो चीजें हैं, एक तो है माइनर और एक है कोफैक्टर। माइनर जो है पहले तो उसका सिंबल है कैपिटल एम, और जो कोफैक्टर है उसका सिंबल है कैपिटल ए, ठीक है। अभी निकालते कैसे, सीधे एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे कि मैंने आपसे कहा if M I J is the minor of element A I J is the determinant of that, है ना, then the number minus one I J is called the cofactor. अब आपको ये समझ में नहीं आ रहा होगा, बताता हूँ। जैसे मैंने आपसे कहा कि कोई एलिमेंट है ए वन वन, फर्स्ट प्लेस पे रखा हुआ है ना एलिमेंट, उसका माइनर होगा एम वन वन, ठीक है। अब अगर मुझे उसका कोफैक्टर निकालना है यानी ए वन वन निकालना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ये जो माइनर का सिंबल है ना इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा किससे, माइनस वन की पावर, ये जो बेस में क्या है वन वन है ना, तो वन प्लस वन। अगर इसका सम इवन होगा तो पॉजिटिव से मल्टीप्लाई करना है, अगर इसका सम ऑड होगा तो नेगेटिव से मल्टीप्लाई करना है। समझ में आ रहा है? तो अगर माइनर निकल गया तो कोफैक्टर भी निकल जाएगा, उसी से रिलेटेड है। क्लियर हुआ यहाँ पे? बताओ यहाँ तक समझ में आया क्या? अब इसका एक एग्जाम्पल समझाता हूँ। ये वैल्यू दे रखी है मुझे, अगर एम वन वन निकालना है, मुझे अगर एम वन वन निकालना है तो मैं क्या करूंगा, कुछ नहीं करना। एम वन वन मतलब फर्स्ट वाली डिजिट जो है ये एम वन वन, तो ये पूरा छोड़ दो, ये पूरा छोड़ दो, इसके अलावा क्या बच गया सेवन। अब क्या निकालना है एम वन टू, क्या निकालना है M one two, M one two के अंदर ये वाला है एम वन टू, तो इस पूरी लाइन को छोड़ दो, इसको छोड़ दो, जो बच गया है वो आपका एम वन टू है। फिर एम टू वन निकालना, टू वन कौन है, ये फोर, इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो, क्या बच गया थ्री बच गया आपके पास, माइनस थ्री है। मतलब समझ में आ रहा है क्या कहना चाह रहा हूं मैं आपसे। अब अगर आपके पास एम वन वन की वैल्यू सेवन है तो ए वन वन की वैल्यू क्या होगी, सेवन मल्टीप्लाई माइनस वन की पावर वन प्लस वन। अब मुझे दिख रहा है यहाँ पे क्लियरली ये one plus one even number है, तो ए वन वन की वैल्यू भी सेवन ही होगी। अगला देखो, जैसे एम वन टू की वैल्यू फोर है तो ए वन टू की वैल्यू क्या होगी, फोर का मल्टीप्लाई होगा, और किसके साथ होगा ये मल्टीप्लाई, एम वन टू के साथ मुझे मल्टीप्लाई करना है माइनस वन की पावर वन प्लस टू। वो ऑब्वियस सी बात है मल्टीप्लाई माइनस वन होना चाहिए क्योंकि पावर ऑड हो गई, तो ये माइनस का फोर हो जाएगा। ये देख लो, बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है? अब मुझे बताओ माइनर और कोफैक्टर निकालने में किसको दिक्कत आ रही है? बहुत आसान है, बहुत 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 आसान है, ठीक है। आगे बढ़ूं, अब देखते हैं नेक्स्ट। अब अगर थ्री इंटू थ्री की मैट्रिक्स है तो कैसे निकालेंगे, अब थोड़ा सा ध्यान देना। एम वन वन का मतलब मैंने बताया ये वाली डिजिट है, अभी इस पूरे को छोड़ दो, इस पूरे को छोड़ दो। अब जो टोटल आपको दिख रहा है यहाँ पे three minus five zero two, इसका आप डिटर्मिनेंट निकाल दो। क्या निकाल दो, इसका डिटर्मिनेंट निकाल दो। एम टू टू बोल रहा है तो एम टू टू कहाँ होता है आपके पास, यहाँ होता है, तो इस बीच वाले को छोड़ दो और इस सेंटर वाले को छोड़ दो, क्या बच रहा है देखो seven one minus one two. बताओ क्या समझ में नहीं आ रहा, कितना आसान टॉपिक है।
समझ रहे हो? और जब इसका कोफैक्टर निकालोगे तो इसी एम वन वन को मल्टीप्लाई करना है आपको माइनस वन की पावर, ये जो बेस में क्या है वन वन है, वन प्लस वन। आप डायरेक्टली देख लो, अगर ये इवन नंबर है तो पॉजिटिव रहने दो, इनका सम ऑड है तो नेगेटिव लगा दो। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है यहाँ पे ये सभी स्टूडेंट को? Expansion of determinant by any row और एनी कॉलम, समझा रहा हूं थोड़ा सा। अगर आपको डायरेक्टली ए वन वन निकालना है, डायरेक्टली आपको ए वन वन निकालना है, तो ए वन वन एक्चुअल में हम कैसे निकालते थे मुझे बताओ। ए वन वन हम निकालते थे माइनस वन की power one plus one multiply M one one, यही तो करते थे अपन। अब एम वन वन कैसे निकालते हैं, इसको छोड़ो इसको छोड़ो, समझ में आई? तो को फैक्टर के अंदर भी यही वैल्यू आप लिख सकते हो। बताओ समझ में आया क्या? सेम चीज है, ज्यादा कोई डिफरेंट वाली चीज नहीं है, अभी जो समझाया वही है, ठीक है। सबके एक्सपेंशन लिख रखे हैं मैंने इस तरीके से, समझ रहे हो? ये देखो सबके एक्सपेंशन लिख रखे हैं इस तरीके से, बताओ क्या समझ में नहीं आया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। जैसे अभी मैंने आपको एक चीज बताई कि we know that the value of determinant is given by, value of determinant कैसे निकलती है भाई, वैल्यू ऑफ डिटरमिनेंट आपको कैसे निकलती है, मान लो ये आपके पास वैल्यू दे रखी है ना, वैल्यू ऑफ डिटरमिनेंट कैसे निकलती है हमारे पास, ए वन वन, फिर ये इन दोनों को हटाओ, A two two, A three two, A two three, A three three, फिर माइनस ए वन टू, फिर इसको छोड़ो इसको छोड़ो, A two one, A three one, A two three और ए थ्री थ्री, फिर प्लस ए वन थ्री, इस ऊपर वाले को छोड़ो और इसको छोड़ो थर्ड वाले को, A two one, A two two, A three two, A three two. ये एक्चुअल में डिटर्मिनेंट का वैल्यू होता है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए, है ना। कब, जब थ्री इंटू थ्री की मैट्रिक्स हो, ठीक है। तो यही वाली सारी वैल्यूज देखो इसने यहाँ पे लिख दी है, लिखी नहीं लिखी। अब मैं ये आपसे कहना चाह रहा हूं कि अभी हमने डिस्कस किया कि ये जो ए टू टू है ये एक्चुअल में क्या होती है मेरे पास, एम वन वन होती है, होती है नहीं होती है एम वन वन, हाँ होती है। और मजे की बात यह कि एम वन वन जो है वो ए वन वन के इक्वल होता है, क्योंकि यहाँ पर नीचे वन वन है, समझ में आ रहा है। एम वन टू जो है वो माइनस आपके पास ए वन टू के इक्वल होता है, समझ में आ रहा है क्या कहना चाह रहा हूँ? मतलब कि ये वाली जो वैल्यू है सेकंड वैल्यू, ये एक्चुअल में आपके पास एम वन टू की वैल्यू है, ये किसकी वैल्यू है, एम वन टू की वैल्यू है, ठीक है। लेकिन जब मुझे इसकी जगह को फैक्टर लिखना है, मुझे इसकी जगह क्या लिखना है, को फैक्टर, तो को फैक्टर के लिए मुझे इसको माइनस से भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ये माइनस और ये माइनस मिलके क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। बताओ समझ में आया क्या, ठीक है। अब यहां से कंक्लूजन निकल के आ रहा है, इन तीनों डिजिट को आप गौर से देखो। अगर आपको थ्री इंटू थ्री का कोई मैट्रिक्स है उसका डिटरमिनेंट निकालना है, तो आप जिस वैल्यू का, आप जिस वैल्यू का एलिमेंट लिख रहे हो, मतलब उसमें से जो एलिमेंट लिख रहे हो उसी एलिमेंट का कोफैक्टर लिख दो। फिर उसी वाली लाइन, एक सिंगल रो पे चल रहा है अपना, एक सिंगल रो पे रखना है, एक एक्सपेंशन अलोंग फर्स्ट रो पे चल रहा है, फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में ए वन वन के बाद क्या आता है, ए वन टू आता है, वन टू के बाद ए cofactor of one two, फिर ए वन थ्री, फिर को फैक्टर ऑफ वन थ्री। समझ में आ रहा है कि देखो आप बताओ समझ में आ रहा है क्या, क्या कहना चाह रहा हूं? तो हमें कहने का मतलब क्या है, इस लाइन अगर आप टू वन रो के अलोंग कर रहे हो तब भी आप ये वाली चीज अप्लाई करनी है। इससे ये कंक्लूजन निकल के आया कि अगर हम किसी भी रो या फिर किसी भी कॉलम के अलोंग एक्सपेंशन करें और वहां मुझे फाइंड करना हो क्या डिटर्मिनेंट ऑफ ए, वहां मुझे फाइंड करना हो डिटर्मिनेंट ऑफ ए, उस कंडीशन में मैं क्या कर सकता हूं, उस एलिमेंट को और उसी एलिमेंट के कोफैक्टर को मल्टीप्लाई करके, तीनों एलिमेंट को कोफैक्टर से मल्टीप्लाई करके अगर उनका सम निकाल दूंगा तो मेरे पास क्या निकल के आ जाएगा, मेरे पास डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकल के आ जाएगा। ये एक शॉर्टली फॉर्मूला बन गया एक तरीके से, क्या बन गया, एक शॉर्टली फॉर्मूला बन गया। ठीक है भाई, और देखो यहां से निकल गया the sum of product of element of any row of a determinant with their corresponding cofactor is equal to the value of the determinant. ये डेफिनेशन बन गई। इसके लिए कंपलसरी क्या है, the above result is true for every determinant of order greater than और टू, मतलब कि या तो टू से ग्रेटर होना चाहिए वो ऑर्डर या फिर टू के इक्वल होना चाहिए वो ऑर्डर, मिनिमम कंडीशन है ये। समझ में आई? ठीक है। We can obtain the value of determinant very quickly if we expand it with the help of row column with contain maximum number of zeros. ये आप मतलब बहुत तरीके समझ सकते हैं। मान लो कोई मैट्रिक्स है जिसमें जीरो जीरो टू है, वन वन थ्री है, फोर जीरो टू है। अब आप गौर करो, आप कहोगे सर किसके एक्सपेंशन के अलोंग हम रो को इस डिटरमिनेंट को सॉल्व करेंगे, तो मैं कहूंगा हम फर्स्ट वाली रो को टेक करेंगे। अगर मान लो नीचे जीरो जीरो टू होता और यहाँ वन वन टू होता तो हम इस वाली रो को चुनते। क्यों? क्योंकि इसमें दो वैल्यू जीरो है और जीरो से मल्टीप्लाई होकर कैलकुलेशन हाफ हो जाएगी। समझ में आ रहा है? अभी क्वेश्चन करेंगे तब समझ में आएंगे आपको ये चीजें, ठीक है। और देखो यहां तक समझ में आ गया। अब यहां से एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट निकल के आता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है मेरे अकॉर्डिंग। ये ये कह रहा है ऐसा कि if element of row are multiply with cofactor of any other row, सुनना मेरी बात क्या कह रहा हूं मैं, देखो ये है A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अगर मैंने एक एलिमेंट ये चूज कर लिया है, है ना, इस रो में से, इस रो में से, तो इस रो के अलावा मैं किसी दोनों रो में से कोई भी नंबर का अगर कोफैक्टर इसके साथ मल्टीप्लाई करता हूं, आफ्टर डेट मैंने ये वाला एलिमेंट चूज कर लिया, बट इस बार मैं इस वाली रो का कोफैक्टर चूज कर रहा हूं, अनलेस मैंने इसके अलावा थर्ड पोजीशन ये वाला लिया है, बट मैं इसके अलावा इस एलिमेंट का कोफैक्टर चूज कर रहा हूं और इनको अगर मैं आपस में मल्टीप्लाई करता हूं तो उसका जो सम निकल कर आएगा वो क्या निकल कर आएगा, जीरो निकल कर आएगा। क्या निकल के आएगा, जीरो निकल कर आएगा। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर हुई ये बात? If element of any row or column are multiply with cofactor of any other row or column, इस रो की जगह मैं इस वाली रो के कोफैक्टर्स को भी चूज कर सकता था, तब भी यही वाली चीज मेरे पास एप्लीकेबल होती। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है क्या कहना चाह रहा हूं मैं आपसे? तो इस कंसेप्ट के अंदर आप ये मतलब ये प्रूफ करने को आएगा, वेरीफाई करने को कि ये कंडीशन सेटिस्फाई करती है या नहीं करती है। बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है? तो this is complete introduction part of exercise 4.1। अगर आपने ये पूरा लेक्चर अच्छे से देखा है तो मैं मान के चल रहा हूं नेक्स्ट आप कुछ एग्जाम्पल्स सॉल्व करो, आफ्टर डेट एक्सरसाइज 4.1 के अप्रॉक्स 50% क्वेश्चंस आप सेल्फ निकाल लोगे, ये मेरी गारंटी है आपसे की बात है। जिन क्वेश्चंस में डाउट लगे आप प्लेलिस्ट के अंदर इसके नेक्स्ट लेक्चर्स में आपको मिल जाएंगे क्वेश्चंस, बाकी आप क्वेश्चंस पर खुद से निकालने का ट्राई करना जिसमें आपको डाउट लगे या आंसर नहीं बने वो आप सॉल्यूशन देखना। क्लियर है? नेक्स्ट हम मिलेंगे एग्जाम्पल नंबर 1 के साथ। एंड लेक्चर पसंद आया तो प्लीज यार लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय। एंड हाँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब इट।